Hello friends, welcome to Xmart Study 2.0 YouTube channel. तो साथियों, आज इस क्लास में TOP 100 Gk gs के क्वेश्चंस करेंगे delhi police constable exam 2023 के लिए। जी हाँ साथियों, अगर आप भी delhi police constable की तैयारी कर रहे हैं तो इतिहास के इन 100 प्रश्नों को आज देख लेना पूरा कंप्लीट, इससे बाहर क्वेश्चंस आपको नहीं पूछा जाएगा। ये बहुत ही ज़्यादा सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि बार-बार पूछा गया है परीक्षाओं में और आगे भी आपसे पूछा जाएगा। तो शुरू से अंत तक आपको हर एक क्वेश्चन को देखना है। चलिए फिर शुरू करते हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट है, क्लास को एक लाइक कर दीजिए। क्लास अगर पसंद आएगा तो अपने सभी दोस्तों तक जरूर शेयर करिएगा और आप में से कोई भी साथी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। साथियों देखते हैं क्वेश्चन, और आज के क्लास का पहला क्वेश्चन है कि पटना को प्रांतीय राजधानी किसने बनाया था? तो देखिए, पटना को प्रांतीय राजधानी किसने बनाया था? राइट आंसर हो जाएगा साथियों ऑप्शन नंबर ए, शेरशाह ने। शेरशाह यानी शेरशाह सूरी, जिन्होंने पटना को अपना प्रांतीय राजधानी बनाया था। अगला क्वेश्चन है अहमदिया। देखिए अहमदिया यानी आ, कादियानी आंदोलन जो कि अठारह सौ नवासी से 90 के बीच में आरंभ किया गया था, इसको किसने आरंभ किया था? तो अहमदिया या कादियानी आंदोलन को किसने प्रारंभ किया था? तो देखिए राइट आंसर होगा option number A, Mirza Ghulam Ahmad ने। याद रखना, मिर्जा गुलाम अहमद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रह्मा समाज का उद्देश्य क्या था? अब देखिए ब्रह्मा समाज की स्थापना राजा राममोहन राय ने की थी 1828 ईस्वी में। इसका उद्देश्य क्या था यह आपसे पूछा जा रहा है। तो याद रखिएगा साथियों, ब्रह्मा समाज का उद्देश्य यह था कि एकेश्वरवाद का प्रचार करना। ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, एकेश्वरवाद का प्रचार करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाल वंश की राजधानी कहाँ थी? तो ध्यान से देखिएगा साथियों, पाल वंश की राजधानी कहाँ थी? तो राइट आंसर होगा मुद्दगिरी या मुंगेर में। राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question है, शिवाजी को पहाड़ी चूहा व साहसी डाकू की संज्ञा किसने दी थी? तो ध्यान से देखिए, शिवाजी को पहाड़ी चूहा व साहसी डाकू किसने कहा था? तो औरंगजेब ने। Option number C right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस सुल्तान के काल में खालसा भूमि अधिक पैमाने पर विकसित हुई? तो इनमें से वो कौन सा सुल्तान है साथियों जिसके काल में खालसा भूमि अधिक पैमाने पर विकसित हुई थी? तो अलाउद्दीन खिलजी के समय में। राइट आएगा option number B. Next question है, भारतीयों के लिए महान रेशम मार्ग किसने आरंभ कराया था, या महान सिल्क मार्ग भी ये इसको बोला जाता है। तो महान सिल्क मार्ग या रेशम मार्ग का आरंभ किसने कराया था भारतीयों के लिए? तो राइट आंसर होगा कुषाण शासक कनिष्क ने, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, मेगास्थनीज की पुस्तक का क्या नाम था, यानी इनमें से वो कौन सी पुस्तक है जिसकी रचना मेगास्थनीज ने की थी? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, राइट आंसर होगा option number D, Indica. Next है, अकबर द्वारा बनाई गई कौन सी इमारत का नक्शा बौद्ध विहार की तरह है? तो साथियों देखिए, अकबर द्वारा बनाई गई कौन सी इमारत का नक्शा बौद्ध विहार की तरह है? तो याद रखिएगा पंचमहल। देखिए अकबर ने जो पंचमहल महा पंचमहल इमारत बनवाया है, इसका जो नक्शा है साथियों बौद्ध विहार की तरह है, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, रतार यानी मुक्तिदाता की उपाधि किस वंश के शासकों ने धारण किया था? तो रतार यानी मुक्त मुक्तिदाता की उपाधि किस वंश के शासकों ने धारण किया था? तो शकों ने। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, शक शासकों ने। अगला क्वेश्चन है, चोलों का राज्य किस क्षेत्र में फैला हुआ था? तो देखिए चोल शासक जो थे ना, चोलों का राज्य किस क्षेत्र में फैला हुआ था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कोरोमंडल तट और दक्कन के कुछ भाग तक। ठीक है, option number D right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसने घोषणा कर रखी थी कि वह अंग्रेजों को पहले तो अकाट में से निकाल बाहर करूंगा और अंततः भारत से? तो साथियों इसकी घोषणा किसने की थी? तो याद रखिए हैदर अली ने, ऑप्शन नंबर सी। हड़प नीति के अंतर्गत कौन से भारतीय राज्य हैं जो कब्जे में किए गए थे? तो देखिए हड़प नीति के अंतर्गत कौन से भारतीय राज्य कब्जे में किए गए थे? झांसी, नागपुर व सतारा। ठीक है, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, लोधी वंश का संस्थापक कौन था? देखिए लोधी वंश का संस्थापक आपसे पूछा है तो याद रखिएगा बहलोल लोधी, है ना, बहलोल लोधी जो कि लोधी वंश के संस्थापक थे और लोधी वंश के अंतिम शासक थे इब्राहिम लोधी, जिसको बाबर ने हराया था 1526 में पानीपत की पहली लड़ाई में। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रकूट वंश की राजधानी कहाँ थी? तो देखिए राष्ट्रकूट वंश की राजधानी के बारे में पूछा है आपसे, तो साथियों याद रखना राष्ट्रकूट वंश की राजधानी थी मालखंड या मान्यखेत में, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, तहजीब उल इखलाक के रचनाकार कौन है? तो देखिए तहजीब उल इखलाक के रचनाकार कौन है? तो याद रखिएगा सैयद अहमद खां। ठीक है, तहजीब उल इखलाक की रचना किसने की थी? तो सैयद अहमद खां ने। अगला क्वेश्चन है, सम्राट हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलनों का आयोजन किया था, इनमें से किस जगह में? तो देखिए सम्राट हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलनों का आयोजन कहाँ पर किया था? तो एक तो प्रयाग में और थानेश्वर में, तो ऑप्शन नंबर भी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नांगानंद नांगानंद रत्नावली एवं प्रियदर्शिका नाटकों के नाटककार कौन थे? तो साथियों नांगानंद रत्नावली एवं प्रियदर्शिका नाटकों के नाटककार कौन थे? तो देखिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हर्षवर्धन। अगला क्वेश्चन है, एलोरा गुफाओं का निर्माण किसने कराया था? तो याद रखिएगा एलोरा की जो प्रसिद्ध गुफाएं हैं उनका निर्माण किसने करवाया था? तो साथियों राष्ट्रकूटों ने, राष्ट्रकूट शासकों ने, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पंजाब केसरी का खिताब किसको दिया गया है? यानी इनमें से किसका उपनाम है पंजाब केसरी? तो देखिए पंजाब केसरी का खिताब किसको दिया गया है? राइट आंसर है option number D Lala Lajpat Rai को। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली का सुल्तान जो भारत के नहरों के सबसे बड़े जाल का निर्माण करने के लिए प्रसिद्ध है वह कौन था? तो साथियों दिल्ली का वह सुल्तान जो भारत में नहरों के सबसे बड़े जाल का निर्माण करने के लिए प्रसिद्ध है वह कौन था? तो याद रखिए Firoz Shah Tughlaq, option number C. Next question है, किसने 40 तुर्की सरदारों को लेकर तुर्कान चिहलगानी या चालीसी दल का गठन किया था?
तो देखिए चालीसी दल का गठन किसने किया था? तो इल्तुतमिश ने। और इस चालीसी दल का पूर्णता से सफाया किसने किया था? तो बलबन ने। ये दोनों बात याद रखना, ठीक है। आगे देखिए, मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज कौन सा था? यानी मानव के द्वारा प्रयुक्त किया गया सबसे पहला अनाज कौन सा था? तो गेहूं व जौ, याद रखिए। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 1923 ईस्वी में चितरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू ने कहाँ स्वराज पार्टी की स्थापना की थी? यानी आपको बताना है कि चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने 1923 में इनमें से किस जगह पर स्वराज पार्टी की स्थापना की थी? तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इलाहाबाद में। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा गोलमेज सम्मेलन 1932 ईस्वी में हुआ था? तो साथियों तीन गोलमेज सम्मेलन हुआ था। पहला हुआ था 1930 में, ठीक है, दूसरा हुआ था 1931 में और तीसरा जो हुआ था ये 1932 में हुआ था। तो 1932 में जो हुआ था वो तीसरा था, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। याद रखना दूसरा जो गोलमेज सम्मेलन था इसमें महात्मा गांधी जी ने भाग लिया था। गुर्जरों को किस शासक ने पराजित किया? तो देखिए गुर्जरों को किस शासक ने पराजित किया था? तो साथियों याद रखना है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, हर्षवर्धन ने, ऑप्शन नंबर सी। याद रखिए गुर्जरों को किस शासक ने पराजित किया था? तो साथियों हर्षवर्धन ने। अगला है, शाहजहां के काल में कौन यूरोपीय यात्री भारत आया था? तो देखिए मुगल शासक शाहजहां के काल में कौन यूरोपीय यात्री भारत आया था? तो करेक्ट हो जाएगा पीटर मुंडी, याद रखिए इनका नाम पीटर मुंडी। किस सिख गुरु ने विद्रोही राजकुमार खुसरो की सहायता धन एवं आशीर्वाद से की थी? यानी किस सिख गुरु ने विद्रोही राजकुमार खुसरो की सहायता धन एवं आशीर्वाद से की थी? तो याद रखिए गुरु अर्जुन देव, जो कि सिखों के पांचवें नंबर के गुरु थे। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? तो साथियों बौद्ध धर्म को ग्रहण करने वाली पहली महा पहली महिला कौन थी? तो महामाया, याद रखिएगा, माफ करना महामाया नहीं, देखिए महाप्रजापति गौतमी है ना, option number C correct answer हो जाएगा, महाप्रजापति गौतमी। अगला क्वेश्चन है, गुप्त संवत को प्रारंभ करने का श्रेय किसे दिया जाता है? साथियों देखिए गुप्त संवत 319 से 320 के बीच में प्रारंभ किया गया था और इसको प्रारंभ करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो देखिए राइट आंसर होगा चंद्रगुप्त प्रथम को, ऑप्शन नंबर ए। अकबर के शासनकाल में भूराजस्व सुधारों के लिए कौन उत्तरदायी था? तो देखिए अकबर के शासनकाल में भूराजस्व सुधारों के लिए कौन उत्तरदायी था? तो याद रखिएगा Todarmal, option number B. Next question है, शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों को हस्तांतरित किया? तो देखिए शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों को हस्तांतरित किया था? तो राइट आंसर होगा पुरंदर की संधि से। साथियों पुरंदर की संधि जो कि शिवाजी और औरंगजेब के बीच में हुआ था 1665 ईस्वी में, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी पुरंदर की संधि करेक्ट हो जाएगा। महमूद गजनवी के आक्रमण के परिणाम स्वरूप कौन सा शहर फारसी संस्कृति का केंद्र बन गया था?
देखिए, महमूद गजनवी के आक्रमण के परिणाम स्वरूप कौन सा शहर है जो फारसी संस्कृति का केंद्र बन गया था? तो राइट आंसर आएगा option number A, Lahore. Next question है, जलियांवाला बाग नरसंहार के समय भारत का वायसराय कौन था? देखिए, जलियांवाला बाग हत्याकांड जो कि 13 अप्रैल सन 1919 को पंजाब के अमृतसर में घटित हुआ था और उस समय भारत के वायसराय थे Lord Chelmsford, option number D. Congress का उन्नीस सौ उनतीस का अधिवेशन जिसमें पूर्ण स्वराज का लक्ष्य घोषित किया गया था, कहाँ पर हुआ था? तो साथियों, कांग्रेस का उन्नीस सौ उनतीस का अधिवेशन जिसमें पूर्ण स्वराज का लक्ष्य घोषित किया गया था, ये कहाँ पर हुआ था? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, लाहौर में। नेक्स्ट है, हम्पी का खुला संग्रहालय किस राज्य में है? तो साथियों, हम्पी जो कि विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हुआ करती थी और हम्पी का खुला संग्रहालय ये कहाँ पर स्थित है? तो कर्नाटक राज्य में, ऑप्शन नंबर ए। किस संगमवंशी शासक को प्रौढ़ देवराय भी कहा जाता था? तो देखिए, वो कौन से संगमवंशी शासक हैं जिनको प्रौढ़ देवराय भी कहा जाता था? तो राइट आंसर होगा देवराय द्वितीय को, ऑप्शन नंबर सी। अगला, कूका आंदोलन को किसने संगठित किया था? तो ध्यान से देखिए, कूका आंदोलन को किसने संगठित किया था? तो गुरु राम सिंह ने, option number C right answer होगा। अगला है, प्राचीनतम पुराण कौन सा है? तो देखिए, इनमें से सबसे प्राचीनतम पुराण कौन सा है? तो याद रखिएगा साथियों, ऑप्शन नंबर ए, मत्स्य पुराण। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 किस वायसराय के काल में पारित किया गया था? तो देखिए, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 ये किस वायसराय के काल में पारित किया गया था? तो लॉर्ड कर्जन के समय में, ठीक है, लॉर्ड कर्जन के समय में 1904 में विश्व विश्वविद्यालय भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित हुआ और 1905 में लॉर्ड कर्जन के समय में ही बंगाल का विभाजन भी हुआ। नेक्स्ट है, फैजी निम्नलिखित में से किसके दरबार में रहा? तो देखिए, फैजी जो है वो किसके दरबार में थे? तो अकबर के। साथियों, बिल्कुल आपको सुपर फास्ट क्लास करवा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि अभी आपका समय बहुत कीमती है, इसीलिए डायरेक्टली आपको जो है बिल्कुल सुपर फास्ट तरीके से क्लास को करवा रहे हैं, ठीक है। आप लोग सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप लोग क्लास को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करिएगा। देखिए, जहांगीर के निर्देश पर किसने अबुल फजल की हत्या कर दी थी? तो जहांगीर के निर्देश पर किसने अबुल फजल की हत्या कर दी थी? तो याद रखिएगा वीर सिंह बुंदेला ने, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, वीर सिंह बुंदेला। अगला क्वेश्चन है, गोद प्रथा पर प्रतिबंध लगाने वाला गवर्नर जनरल कौन था? तो साथियों देखिए, गोद प्रथा पर प्रतिबंध लगाने वाला गवर्नर जनरल कौन था? तो राइट आंसर हो जाएगा Lord Dalhousie, option number B. अगला, रामकृष्ण परमहंस का जन्म का नाम क्या था? तो साथियों देखिए, रामकृष्ण परमहंस का जन्म का नाम आपसे पूछा है क्या था? याद रखिएगा Gadadhar Chattopadhyay, option number A. Krishnadev Rai किसके समकालीन थे?
तो कृष्णदेव राय जो कि विजयनगर साम्राज्य के राजा थे और ये किसके समकालीन थे? तो मुगल शासक बाबर के, ऑप्शन नंबर सी। शिवाजी सर्वाधिक किससे प्रभावित थे? तो देखिए शिवाजी सर्वाधिक किससे प्रभावित थे? राइट है ऑप्शन नंबर सी, जीजाबाई से। दास बोध के रचनाकार कौन थे? क्वेश्चन नंबर 47 ध्यान से देखिएगा, दास बोध के रचनाकार कौन थे? तो याद रखिएगा Samarth Ramdas, option number D right answer है। अगला क्वेश्चन है, सातवाहन नरेश हाल ही के समकालीन गुन्हाड़ाई ने किस प्राकृतिक ग्रंथ की रचना की थी? तो सातवाहन नरेश हाल ही के समकालीन गुन्हाड़ाई के गुन्हा माफ करना गुन्हाड़ाई ने किस प्राकृतिक ग्रंथ की रचना की थी? तो देखिए करेक्ट होगा बृहत कथा की, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक द्वीप पर निर्मित भारत का सबसे बड़ा नगर कौन सा है जो कि एक द्वीप पर स्थित है? तो राइट होगा ऑप्शन नंबर डी मुंबई। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस अधिनियम के तहत वारेन हेस्टिंग्स बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल बनाए गए? तो राइट आंसर हो जाएगा साथियों 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत। अगला क्वेश्चन है, धन्वंतरी कौन थे? तो देखिए धन्वंतरी कौन थे? तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के राजदार राजदरबार के नवरत्न में से एक, जो कि एक प्रसिद्ध चिकित्सक भी थे, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। चैतन्य महाप्रभु का जन्म स्थल इनमें से कौन सा है? यानी चैतन्य महाप्रभु का जन्म किस स्थल पे हुआ था? तो देखिए करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर ए नदिया या नवद्वीप, आप इसको बोल सकते हैं, ऑप्शन नंबर ए। 1526 ईस्वी में बाबर ने किस वंश के शासक को परास्त कर मुगल साम्राज्य की नींव डाली थी? तो देखिए मैंने अभी आपको बताया था कि लोदी वंश के अंतिम शासक थे इब्राहिम लोदी, जिसको बाबर ने 1526 में पानीपत की पहली लड़ाई में हराया था और फिर मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद गौरी एवं कन्नौज के राजा जयचंद के मध्य ग्यारह सौ चौरानबे में ग्यारह सौ चौरानबे ईस्वी में हुआ युद्ध किस नाम से प्रसिद्ध है? तो देखिए मोहम्मद गौरी और कन्नौज के राजा जो थे जयचंद, इनके मध्य जो ग्यारह सौ चौरानबे में युद्ध हुआ था वह किस नाम से जाना जाता है? याद रखिएगा चंदावर का युद्ध, ऑप्शन नंबर सी। वर्तमान गणित के दशमलव प्रणाली आविष्कार का श्रेय निम्न में से किस युग को है? तो देखिए वर्तमान गणित के दशमलव प्रणाली आविष्कार का श्रेय निम्न में से किस युग को दिया जाता है? तो गुप्त युग को। गुप्त युग करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, समरांगन सूत्रधार ये किसका विषय वस्तु है? तो साथियों समरांगन सूत्रधार ये किसका विषय वस्तु है? तो याद रखिए स्थापत्य शास्त्र का, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म प्रमुखता क्या था? देखिए पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म क्या था? तो करेक्ट आएगा साथियों प्रकृति की पूजा और यज्ञ, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। अगले अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का चिन्ह क्या निश्चित किया गया था? तो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उसका चिन्ह क्या था साथियों या सिंबल? तो याद रखिए कमल एवं चपाती, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, कमल एवं चपाती। मोहम्मद गौरी का सर्वाधिक महत्वपूर्ण भारतीय आक्रमण कौन सा था?
तो देखिए मोहम्मद गौरी का सर्वाधिक महत्वपूर्ण भारतीय आक्रमण कौन सा था? तो तराइन का द्वितीय युद्ध, तराइन का द्वितीय युद्ध जिसमें मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को हराया था, याद रखिए ऑप्शन नंबर सी। और ये कब हुआ था? तो ग्यारह सौ बानवे में। और साथियों तराइन का जो पहला युद्ध है ये ग्यारह सौ इक्यानवे में लड़ा गया था, इसमें पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी को हरा दिया था, याद रखना। अगला है मिहिर कुल का संबंध किससे था? तो देखिए मिहिर कुल का संबंध किससे था? तो हुनों से, ऑप्शन नंबर भी करेक्ट होगा हुनों। अगला है फ्रांस की सरकार ने किस वर्ष भारत स्थित फ्रांसीसी बस्तियों का अधिकार भारत सरकार को सौंप दिया था? तो देखिए फ्रांस की सरकार ने किस वर्ष भारत स्थित फ्रांसीसी बस्तियों का अधिकार भारत सरकार को सौंप दिया था? तो साथियों उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से वह महानतम कुषाण नेता कौन था जो बौद्ध बन गया था? तो देखिए निम्नलिखित में से वह महानतम कुषाण नेता कौन था जो बौद्ध बन गया था या बौद्ध धर्म को अपना लिया था? तो Kanishka, option number C. Hindu विधि की एक प्रसिद्ध पुस्तक, ठीक है, दाई भाग, दाई भाग के रचयिता कौन थे? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिए दाई भाग के रचयिता कौन थे? तो साथियों करेक्ट करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जीमूत वाहन, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है बांडीवास का युद्ध जो कि 1760 में हुआ था, अंग्रेजों का नेतृत्व इसमें किसने किया था? तो साथियों बांडीवास के युद्ध में अंग्रेजों का नेतृत्व किसने किया था? तो याद रखिए सर आयर कूट ने, option number A. Communist International का सदस्य बनने वाला पहला भारतीय कौन था? तो देखिए कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का सदस्य बनने वाला पहला भारतीय कौन था? तो M N Roy, option number A right answer है। शंकराचार्य का जन्म सात सौ अट्ठासी ईस्वी में केरल के किस गांव में हुआ था? देखिए शंकराचार्य का जन्म जो है साथियों केरल में हुआ था सात सौ अट्ठासी ईस्वी में। आपको बताना है कि केरल के किस गांव में हुआ था, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा साथियों, कलादी या कलाडी, याद रखना। नेक्स्ट है किस सूफी सिलसिले की गतिविधियों का मुख्य केंद्र बिहार था? तो देखिए किस सूफी सिलसिले की गतिविधियों का मुख्य केंद्र बिहार में था? तो याद रखिएगा बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, फिरदौसी करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला है नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखी गई पुस्तक नील दर्पण के लेखक कौन थे? तो देखिए नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखी गई पुस्तक नील दर्पण के लेखक कौन थे? तो याद रखिएगा साथियों Dinabandhu Mitra, option number B. Prem Pachisi के रचनाकार कौन है? तो देखिए प्रेम पच्चीसी के रचनाकार कौन है? तो याद रखिएगा Munshi Premchand, option number A right होगा। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय गवर्नर जनरल कौन था? तो देखिए द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा option number A Warren Hastings. अगला है अर्थशास्त्र का लेखक किसके समकालीन था? इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। अर्थशास्त्र का लेखक कौन था साथियों? चाणक्य, चाणक्य था, है ना। तो चाणक्य किसके समकालीन था? चंद्रगुप्त के, चंद्रगुप्त मौर्य के। तो यहाँ करेक्ट होगा option number B Chandragupta Maurya, याद रखना चंद्रगुप्त मौर्य के, ठीक है। अगला क्वेश्चन है गदर पार्टी की स्थापना हुई थी किस वर्ष में? तो देखिए गदर पार्टी की स्थापना सैन फ्रांसिस्को में कब हुई थी? तो 1913 में, option number B right answer है।
निम्नलिखित में से कौन सा अभिलेख कलिंग नरेश खारवेल से संबंधित है? तो साथियों निम्नलिखित में से कौन सा वो अभिलेख है जो कि कलिंग नरेश खारवेल से संबंधित है? तो हाथी गुम्फा अभिलेख, ऑप्शन नंबर ए। अगला है 1908 में बाल गंगाधर तिलक को जेल की सजा दिए जाने पर कहाँ के मजदूरों ने भारत की पहली राजनीतिक हड़ताल की थी? तो याद रखिएगा Bombay, option number A correct होगा। चलिए अगला है विजयनगर किस नदी के तट पर स्थित है? तो साथियों देखिए विजयनगर जो है ये किस नदी के तट पर स्थित है? तो करेक्ट होगा तुंगभद्रा नदी के, तुंगभद्रा याद रखिएगा। नेक्स्ट है निम्न में से किसने पानीपत के तृतीय युद्ध में संगठित मराठा सेना का नेतृत्व किया था? साथियों देखिए पानीपत का जो तीसरा युद्ध है ये 1761 में हुआ था, ठीक है, याद रखिए अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में। इसमें मराठों मराठी सेना का या मराठा सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो सदाशिव राव भाऊ ने, याद रखिए ऑप्शन नंबर सी। ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना गया है? तो देखिए ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना गया है? तो याद रखिएगा सरस्वती नदी को, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। निम्नलिखित में से कौन सा राजा है जो कि प्राय जनता के संपर्क में रहता था? ये क्वेश्चन साथियों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए निम्नलिखित में से कौन सा राजा है जो प्राय जनता के संपर्क में रहता था? देखिए करेक्ट हो जाएगा यहाँ आपका, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, अशोक, याद रखिएगा सभी ऑप्शन नंबर भी करेक्ट हो जाएगा। कौन सा राजा है जो प्राय जनता के संपर्क में रहता था? तो अशोक। अगला क्वेश्चन है अनुशीलन समिति क्या थी? तो देखिए अनुशीलन समिति साथियों एक गुप्त रूप से कार्य करने वाले क्रांति क्रांतिकारी संगठन था, याद रखना, ऑप्शन नंबर डी। कर्म का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो ध्यान से देखिएगा कर्म का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो मीमांसा दर्शन से, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे देखिए कुरान खवा यानी कुरान का पाठ करने वाला भी कहा जाता था? तो साथियों याद रखिएगा राइट आंसर होगा कुतुबुद्दीन ऐबक को। देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक जिन्होंने 1206 में गुलाम वंश की स्थापना की थी। भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं? तो देखिए भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य ये साथियों हड़प्पा संस्कृति से मिलते हैं, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। ऋग्वेद के किन दो जैन तीर्थकरों का उल्लेख मिलता है? यानी ऋग्वेद में किन दो जैन तीर्थकरों का उल्लेख मिलता है? तो देखिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए ऋषभदेव और अरिष्टनेमी का। अगला क्वेश्चन है शासक बनने के बाद 12 अध्यादेश जारी करने वाला मुगल बादशाह कौन था? यानी इनमें से कौन सा मुगल शासक है जो साथियों बादशाह बनने के बाद 12 अध्यादेश को जारी किया था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जहांगीर। बंगाल का द्वैध शासन कब से कब तक चला था? तो देखिए बंगाल का द्वैध शासन 1765 से 1772 तक चला था और ये 1773 में वारेन हेस्टिंग्स के द्वारा समाप्त कर दिया गया था। अगला प्रसिद्ध भक्त कवयित्री मीराबाई के पति का नाम क्या था? तो देखिए प्रसिद्ध भक्त कवयित्री मीराबाई के पति का नाम था Rajkumar Bhojraj, option number B right है साथियों। अगला क्वेश्चन है फर्रुख सियार किसके सहयोग से मुगल बादशाह बना था?
तो ध्यान से देखिएगा, फर्रुख सियार किसके सहयोग से मुगल बादशाह बना था? तो सैयद बंधुओं के। Option number B right answer होगा। निम्न इतिहासकारों में से किसने अकबर को इस्लाम का शत्रु कहा? तो इनमें से वो कौन से इतिहासकार है जिन्होंने अकबर को इस्लाम का शत्रु कहा था? तो राइट आंसर होगा साथियों बदायूनी ने, ऑप्शन नंबर बी बदायूनी। अगला क्वेश्चन है, किसने फ्रांसीसी विशेषज्ञों की मदद से डिंडीगुल में एक आधुनिक शास्त्रागार स्थापित किया था? तो देखिए करेक्ट होगा हैदर अली ने, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, ठगी प्रथा के उन्मूलन के संबंध गवर्नर जनरल कौन थे? तो ठगी प्रथा के उन्मूलन के संबंधित गवर्नर जनरल कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा Lord William Bentinck, option number B. शुद्धित पाषाण के रचयिता कौन है? तो साथियों शुद्धित पाषाण के रचयिता याद रखना रविंद्रनाथ टैगोर हैं, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला, किस मध्यकालीन भारतीय शासक ने पट्टा एवं कबूलियत की प्रथा को आरंभ किया था? तो देखिए पट्टा एवं कबूलियत की प्रथा किसने आरंभ किया था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, याद रखिएगा साथियों, पट्टा एवं कबूलियत की प्रथा का आरंभ किया था शेरशाह सूरी ने। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इस प्रथा का अंत किसने किया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने, यह भी आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, शून्य की खोज किसने की थी? तो देखिए शून्य की खोज किसने की थी, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो याद रखिए शून्य का आविष्कार किया था साथियों आर्यभट्ट ने, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा आर्यभट्ट। अगला है, हस्तांतरण के लिए आरक्षित भूमि को मुगल काल में क्या कहा जाता था? तो देखिएगा हस्तांतरण के लिए आरक्षित भूमि को मुगल काल में क्या कहा जाता था? तो याद रखिएगा पैबाकी या पाइबाकी, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, अतिवादियों उदार देखिए अतिवादियों या उदारवादियों के पुनर्मिलन की प्रक्रिया में प्रमुख शिल्पी निम्न में से कौन था? तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा Annie Besant, option number A. Montagu Chelmsford की रिपोर्ट आधार कब बनी थी? तो साथियों मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट आधार कब बनी थी? तो राइट आंसर होगा भारत सरकार अधिनियम 1919 में, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, बीजक का रचयिता कौन था? तो देखिए बीजक का रचयिता कौन था? तो साथियों राइट आंसर होगा Kabir Das, option number B. अगला है, दीन ए इलाही नामक नया धर्म किसके द्वारा शुरू किया गया था? देखिए दीन ए इलाही धर्म को किसने शुरू किया था? हुमायूं ने, जहांगीर ने, अकबर ने या शाहजहां ने? इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा आप लोग हमें इस, इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए साथियों, ठीक है। इनमें से कोई एक आंसर है, सभी लोग कमेंट कर दीजिए। अगला क्वेश्चन है, कृष्णदेव राय ने निम्नलिखित में से किसका निर्माण नहीं कराया? तो देखिए कृष्णदेव राय ने साथियों कृष्णा स्वामी मंदिर, विट्ठल स्वामी मंदिर और हजार राम रामा स्वामी मंदिर, इन तीनों मंदिर का निर्माण कराया था, ठीक है। लेकिन मीनाक्षी मंदिर का निर्माण नहीं कराया था। मीनाक्षी मंदिर जो कि मदुरै में स्थित है, ये साथियों पांड्य शासकों ने कराया था, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त द्वितीय ने विक्रमादित्य की उपाधि कब धारण की थी? तो देखिए चंद्रगुप्त द्वितीय ने विक्रमादित्य की उपाधि कब धारण की थी? तो याद रखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, शकों का उन्मूलन करने के बाद, ऑप्शन नंबर ए। साथियों आज इस क्लास में पूरे 100 इंडियन हिस्ट्री यानी भारत के इतिहास के क्वेश्चंस आपको करवाएं, जो कि आपके delhi police constable exam के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो आज का क्लास कैसा लगा है ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। क्लास को एक लाइक ज़रूर करना और अपने मित्रों तक ज़रूर शेयर करिएगा। आप में से कोई भी साथी नए हैं तो देखिए वीडियो के नीचे लाल रंग में सब्सक्राइब बटन होगा, उसको क्लिक करके चैनल सब्सक्राइब करिए। बगल में घंटी का आइकॉन दिखेगा, बेल आइकॉन, उस पर क्लिक करिए और ऑल पे क्लिक कर लेना, इससे हर क्लास का नोटिफिकेशन आपको आएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक स्वस्थ रहें। जय हिंद साथियों, वंदे मातरम।